नमस्कार, मैं हूं अन्नू सिंह और आप देख रहे हैं Gs news. आइए देखते हैं बिहार की बड़ी खबरें। बिहार में मिले कोरोना के सात सौ नौ नए मामले, राज्य में आंकड़ा पहुंचा पंद्रह हजार उनचालीस। बिहार में वैश्विक महामारी कोरोना का प्रकोप काफी तेजी से बढ़ रहा है। प्रतिदिन सैकड़ों की तादाद में मरीज की संख्या सामने आ रही है। देखते ही देखते पूरा जिला इसकी चपेट में आ चुका है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताजा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक बिहार में सात सौ नौ लोग कोरोना पॉजिटिव मिले। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर पंद्रह हजार उनचालीस हो गई है। दिल्ली में मां के गर्भ से शिशु को हुआ कोरोना, देश का पहला मामला होने का दावा। दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में मां के गर्भ से पेट में पल रहे नवजात बच्चे को कोरोना संक्रमण होने का देश का पहला मामला सामने आया है। आर एम एल अस्पताल में डॉक्टरों ने यह दावा किया है कि आर एम एल के नवजात रोग विभाग के assistant professor doctor Rahul Chaudhary का कहना है कि जिस समय बच्चे की डिलीवरी हुई थी उस समय मां कोरोना से हार कर ठीक हो चुकी थी, लेकिन जब बच्चे की डिलीवरी हुई और छह घंटे बाद उसका सैंपल लेकर जांच के लिए भेजा गया तो बच्चा कोरोना संक्रमित पाया गया। कोरोना वायरस चमगादड़ के वायरस से एक हजार गुना ज्यादा ताकतवर है। कोविड नाइन्टीन जैसा जानलेवा वायरस कहां से आया है, यह अब तक का सबसे बड़ा रहस्य है। छह महीने से ज्यादा समय बीत जाने के बाद भी वैज्ञानिक अभी तक इस निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाए हैं कि आखिर यह वायरस कब और कहां कैसे पैदा हुआ। शुरुआती रिपोर्टों में यह दावा किया जाता था कि यह चमगादड़ से इंसानों में फैला। इसके पीछे आर टी जी तेरह को जिम्मेदार बताया जा रहा था, जो चमगादड़ों में पाया जाता है। मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए पटना एम्स को पूरी तरह कोविड नाइन्टीन डेडिकेटेड अस्पताल बनाया गया। पटना एम्स में सिर्फ कोरोना संक्रमितों का ही इलाज किया जाएगा। राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने कोविड अस्पताल बनाने के एम्स प्रशासन के प्रस्ताव की अनुशंसा कर दी है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने भी प्रस्ताव कर अनुमोदन कर दिया है। सरकार के ऊपर सचिव कौशल किशोर ने इस संबंध में एम्स अधीक्षक को आदेश जारी कर दिया है। एम्स निर्देशक को भी जानकारी दे दी गई है। बिहार में अब मात्र पंद्रह से तीस मिनट में हो जाएगी कोरोना संक्रमित की पहचान। बिहार में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए अब तीन दिन से चार दिनों का इंतजार नहीं करना होगा। अब मात्र पंद्रह मिनट से आधे घंटे में संक्रमितों की पहचान हो जाएगी। इसके लिए संक्रमितों को ना तो लैब आने की जरूरत होगी और ना ही कोई बड़े सेटअप की जरूरत होगी। यहाँ तक कि मोबाइल वैन में भी घूम घूम कर दूर दराज के गाँवों में भी संक्रमितों की जाँच कर उसकी पहचान कर सकते हैं। कोरोना पर पटना हाईकोर्ट हुआ सख्त। बिहार में कोरोना संक्रमितों की बढ़ती संख्या के बावजूद इसकी जांच की सही व्यवस्था और इलाज को लेकर पटना हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। दिनेश सिंह की जनहित याचिका पर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई की। खबर में आगे बढ़े उससे पहले आज का फास्ट जीएस रिप्लाई का सवाल आ रहा है, तो तैयार हो जाइए कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देने के लिए। तो सवाल ये रहा आपके मोबाइल स्क्रीन पर, स्वर्ण मंदिर कहाँ है? आपके ऑप्शन है option A Amritsar, option B Jaipur, option C Delhi और ऑप्शन डी आगरा।
उम्मीद है आप लोग सभी अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिख दिए होंगे अपने नाम और मोबाइल नंबर के साथ। अगर आपको लगता है कि आपका जवाब सही है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं ताकि कल के क्विज में आप लोग सबसे पहले जवाब दे सकें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगली खबर। कोरोना काल में लंबे अरसे के बाद सामने आए गिरिराज, बोले जनसंख्या नियंत्रण के लिए सख्त कानून जरूरी है। कोरोना काल में लंबे अरसे के बाद केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के सामने आने की खबर है। विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर गिरिराज सिंह ने देश के अंदर सख्त जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की जरूरत बताई है। गिरिराज ने कहा कि देश की समस्या के मूल में सबसे बड़ा कारण जनसंख्या है और जिन देशों ने इस पर नियंत्रण किया है वह आज विकसित हो चुके हैं। ऐसे में भारत जैसे देश को जनसंख्या नियंत्रण के लिए सख्त कानून बनाने की जरूरत है। मुख्य निर्वाचन आयोग ने बिहार चुनाव के लिए किया नया ऐप लॉन्च, एक क्लिक पर मिलेगी पूरी जानकारी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एच आर श्रीनिवास ने बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए पहली बार एक नया ऐप लॉन्च किया। इस ऐप पर राज्य के सभी निर्वाची पदाधिकारियों को कानूनी जानकारी मिलेगी। किसी भी तरह के संशय को दूर करने के लिए बस एक ही ऐप काफी होगा। राजधानी पटना में पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पॉलीगंज में कुख्यात विजेंद्र सिंह उर्फ छोटू सिंह और उसके साथी मंटू कुमार को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने इसके पास से हैंड ग्रेनेड, देशी कट्टा और कारतूस भी बरामद किए हैं। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार एस डी पी ओ मनोज पांडे को गुप्त सूचना मिली थी कि ये अपराधी किसी बड़े घटना को अंजाम देने के लिए शहर में आए हुए हैं। उसके बाद उन्होंने एक टीम गठित की। उस टीम में पॉलीगंज के थानेदार सुनील कुमार शर्मा और विक्रम के थानेदार ऋतुराज सिंह, दो सब इंस्पेक्टर व कई जवान भी शामिल थे। बिहार में कोसी, बागमती, गंडक और कमला नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर। बिहार के कई जिलों में बाढ़ के डर से लोगों की नींद उड़ गई है। मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, दरभंगा और सीतामढ़ी के तराई वाले इलाके में लोगों की परेशानी बढ़ गई है। महानंदा, कमला, बलान, कोसी और बागमती नदियां उफान पर बह रही है, तो वहीं कुछ नदियां खतरे के निशान से काफी नीचे बह रही है। नेपाल में हो रही मूसलाधार बारिश ने बढ़ाई टेंशन। नेपाल के पोखरा सहित तराई क्षेत्रों में लगातार बारिश हो रही है। बारिश ने टेंशन बढ़ा दी है। गंडक बाराज नियंत्रण कक्ष से गंडक नदी में अब तक का सर्वाधिक दो लाख सतासी हजार क्यूसेक पानी देर रात छोड़ा गया, जिससे गंडक नदी का पानी उफान पर है। माउंट कार्मेल विद्यालय की शिक्षिका गुलनाज का निधन। भागलपुर माउंट कार्मेल स्कूल में भूगोल की शिक्षिका गुलनाज खान का निधन हो गया। स्कूल के कर्मचारियों ने बताया कि वह कुछ दिनों से बीमार थी, जिसके बाद शनिवार की सुबह उनका निधन हो गया। वह काजीवली चक में रहती थी।
बी जे पी से एल जे पी के रिश्ते सबसे अच्छे, राजू तिवारी बोले, चिराग पासवान के फैसले के साथ मजबूती से खड़े हैं। एन डी ए में अपने कड़े स्टैंड के कारण लगातार सुर्खियों में बने एल जे पी अध्यक्ष चिराग पासवान के साथ उनकी पार्टी मजबूती के साथ खड़ी है। पार्टी के संसदीय बोर्ड की बैठक में शामिल होने के बाद दिल्ली से वापस पटना पहुंचे विधायक राजू तिवारी ने कहा कि गठबंधन और चुनाव को लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान का निर्णय ही अंतिम होगा और पार्टी के बड़े से लेकर छोटे नेता और कार्यकर्ता चिराग पासवान के साथ मजबूती से खड़े हैं। प्रशांत किशोर का नीतीश कुमार पर हमला, कहा चुनाव कराने की जल्दी में लोगों की जिंदगी से खेल रहे हैं। बिहार में कोरोना वायरस का प्रकोप काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है। इस बीच प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला है। प्रशांत किशोर ने शनिवार को एक ट्वीट करते हुए लिखा है कि देश के कई राज्यों की तरह बिहार में भी कोरोना की स्थिति बिगड़ती जा रही है, लेकिन सरकारी तंत्र और संसाधनों का एक बड़ा हिस्सा चुनाव की तैयारी में लगा है। नीतीश कुमार जी, ये चुनाव नहीं कोरोना से लड़ने का वक्त है। लोगों की जिंदगी को चुनाव कराने की जल्दी में खतरे में ना डालिए। ज्योति को मिला ट्रेनर। लॉकडाउन के दौरान अपने बीमार पिता को गुरुग्राम से साइकिल पर बैठाकर दरभंगा पहुंचकर सुर्खियां बटोर चुकी ज्योति कुमारी अपने परिजनों के साथ दरभंगा के एस एस पी बाबूराम से मुलाकात करने पहुंची। एस एस पी बाबूराम ने संजीव कुमार नाम के एक साइकिल ट्रेनर को बुलाकर ज्योति की ट्रेनिंग का भार दिया। सड़कों पर नहीं थम रहे लोगों के आवागमन। लॉकडाउन के बाद भी सड़कों पर लोगों की आवाजाही नहीं थम रही है। किसी न किसी बहाने से लोग सड़कों पर दिखने लगे हैं। शनिवार को ततारपुर स्टेशन चौक, डी एन सिंह रोड, खलीफाबाग, घंटाघर, कचहरी चौक, तिलका मांझी में काफ़ी संख्या में लोग दिखे। बाइक से लेकर पैदल भी लोग सड़कों पर आते जाते दिखे। हालांकि पुलिस कर्मियों के द्वारा चौराहों पर रोक टोक किया जा रहा था, मगर लोग अपनी अपनी समस्या सुनाकर आगे बढ़ रहे थे। ततारपुर चौक स्थित पेट्रोल पंप के सामने दर्जनों ऑटो लगी हुई थी, जो यात्रियों को बिठाकर विभिन्न इलाके की सवारी करा रही थी। शत्रुघ्न सिन्हा ने की यू पी पुलिस की तारीफ, कहा न्याय मिला। कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने कानपुर में विकास दुबे के एनकाउंटर पर प्रतिक्रिया देते हुए यू पी पुलिस को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि विकास दुबे की मौत से शहीद हुए पुलिसकर्मियों के परिजनों को न्याय मिला है। शत्रुघ्न सिन्हा ने शनिवार को इस संबंध में ट्वीट कर कहा है कि विकास दुबे की कल सुबह जिन परिस्थितियों में मौत हुई उसको लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है। बेशक इस एनकाउंटर में यू पी पुलिस पर कई सवाल खड़े हुए जो जवाब मांगते हैं। निश्चित रूप से उन्हें जांचने की जरूरत है ताकि संदेह को शांत किया जा सके। चलिए अब वक्त हो चुका है कल के प्रश्न का सही जवाब जानने का। कल के प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। जिन्होंने भी सही जवाब दिए उनको बहुत बहुत बधाई। उनमें से जो सबसे पहले बीस ने जवाब दिए उनके नाम कुछ इस तरह से हैं। अगर यूट्यूब की बात की जाए तो जिन्होंने सबसे पहले जवाब दिए उनके नाम है रजनीश रंजन, उसके बाद है मिथुन पटेल, गौरव शर्मा, मलिक मौर्य, सत्यम शिवम, राजीव शर्मा, भूपेंद्र कुमार, पूजा झा, शिवम कुमार और संजीव कुमार। इसके अलावा अगर फेसबुक की बात करें तो जिन्होंने सबसे पहले जवाब दिए हैं उनके नाम है सत्यम यादव, उसके बाद है शिवम यादव, रितेश कुमार, भूपेंद्र कुमार, परशुराम कुमार, अमलेश, पुष्पेश पराशर, प्रतिभा झा, अमानंद कृष्णा और सिंघम। बहुत बहुत धन्यवाद सबको।